नेक्स्ट थ्योरम है हमारे पास, if U and W are finite dimension subspace of a vector space V over a field F, then first है इसका पार्ट के dimension of U plus W is equal to आपके पास आएगा dimension of U plus dimension of W minus dimension of U intersection W। अच्छा, इसी का दूसरा पार्ट वो कह रहा है कि अगर ये आपके पास इनका इंटरसेक्शन जो है ये अगर ज़ीरो हो जाएगा देन ये पार्ट आपका ज़ीरो हो जाएगा और dimension of U plus W, U plus W को मेंशन कर दिया हमने वी से, तो dimension of vector space आपके पास आ जाएगी dimension of U plus dimension of W। Mean के जब आपको ये पार्ट ज़ीरो हो जाएगा तो बाकी आपके पास रह जाएगा dimension of U plus dimension of W रह जाएगा। जी हम इनका प्रूफ करते हैं वन बाय वन। पहले हम इसके फर्स्ट पार्ट का करते हैं कि dimension of U plus W is equal to आपके पास आ जाएगा dimension of U plus dimension of W minus dimension of U intersection W। अच्छा, इसमें भी अगेन हम वो लीनियरली डिपेंडेंस और इंडिपेंडेंस को चेक करने के लिए जो हम कंसेप्ट यूज़ करते हैं तो वो हम करेंगे। देखिए, कोई भी सेट आपको वेक्टर्स का गिवन होता था उनको आपने बाय डेफिनेशन अगर चेक करना है कि वो लीनियरली डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट, तो उसके लिए हम ये करते हैं कि उन वेक्टर का हम लीनियर कम्बिनेशन लिखते हैं और उसको ज़ीरो के इक्वल लिखते हैं। मीन कि उन वेक्टर्स को हम कुछ स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और उनको प्लस करते हैं और ज़ीरो के हम इक्वल रख देते हैं। फिर अगर आपके जो स्केलर हैं वो सारे के सारे अगर ज़ीरो हों तो वो वेक्टर्स हम कहते थे कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, और अगर आपका एक भी स्केलर जो है वो वहाँ पे नॉन ज़ीरो आ जाता था तो हम कहते थे कि ये वेक्टर जो है ये हमारे लीनियरली डिपेंडेंट है। तो सेम वही कॉन्सेप्ट जो है हम इस थ्योरम के अंदर हम यूज़ करेंगे। जी देखें, सबसे पहले हमने सपोज कर लिया है कि जो फर्स्ट पार्ट है इसके अंदर हमारा जो इंटरसेक्शन है यू और डब्ल्यू का ये हमारे पास ज़ीरो के इक्वल नहीं है, और हमने कहा है कि U intersection W has a basis. हमने सपोज कर लिया है कि जो यू इंटरसेक्शन डब्ल्यू की जो हमारे पास बेसिस हैं वी वन वी टू से वी आर तक है। अच्छा, ये बात आपने माइंड में रखनी है कि जब आप बेसिस का वर्ड यूज़ कर देते हैं ना तो उसके अंदर जितने नंबर ऑफ वेक्टर्स होंगे वो आपके पास उसकी dimension होती है। जैसे आपने यहाँ पे कहा है कि यू इंटरसेक्शन डब्ल्यू की आपके पास बेसिस ये वाली हैं वी वन वी टू से वी आर, तो इट्स मीन कि यू इंटरसेक्शन डब्ल्यू की आपके पास dimension होगी आर, क्योंकि इसके अंदर आर वेक्टर्स हैं।
अच्छा, जैसे कि हमें पता है कि जो u intersection W का और यू का जो इंटरसेक्शन होगा वो यू के अंदर कंटेन करेगा। ज़ाहिर सी बात है, डब्ल्यू और यू के इंटरसेक्शन से मुराद ये है कि जो इसका और इसका जो कॉमन पार्ट है, तो कॉमन पार्ट ऑब्वियसली वो यू के अंदर कंटेन करेगा। अच्छा जी, अब हमने लेट कर लिया है कि v one, v two, V R और u one, u two, u S ये हमारे पास Basis हैं यू की। We one, we to से we are और u one, u two, u S ये हमारे पास Basis हैं यू की। इसी तरह हमने लेट कर लिया कि we one, we to से we are और डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू से डब्ल्यू टी ये हमारे पास Basis हैं डब्ल्यू की। अच्छा, अब हम इनकी अगर dimension की बात करें तो इसके अंदर आपके पास आर वेक्टर है, क्योंकि ये u intersection W की Basis थी, तो हमारे पास u intersection W की जो आपके पास बेस dimension आ जाएगी वो आर आ जाएगी। और इसी तरह ये हमारे पास Basis हैं यू की, तो यहाँ पे आर वेक्टर है, यहाँ पे एस है, तो ये आपके पास इसकी dimension हो जाएगी आर प्लस एस। इसी तरह जब हम W की बात करते हैं तो इसके अंदर आपके पास यहाँ तक आर तक वेक्टर है और ये आपके पास टी तक वेक्टर है, तो इस W की dimension आपके पास हो जाएगी आर प्लस टी हो जाएगी। जी, अभी तक हमने ये काम किया कि सबसे पहले हमने लेट किया है कि u intersection W हमारे पास ज़ीरो के इक्वल नहीं है। मीन कि हम इसके पहले पार्ट का प्रूफ करने लगे हैं जिसके अंदर आपके पास u intersection W आपके पास ज़ीरो नहीं है। सेकेंडली हमने ये कहा है कि u intersection W की आपके पास Basis ये वाली हैं और यू की हमारे पास Basis ये वाली हैं और W की Basis ये वाली हैं। प्रीवियसली जो इनके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे इन Basis के अंदर वही इसकी dimension होती है। dimension होती यही है कि जो नंबर ऑफ Basis होते हैं वो आपकी dimension होती है। तो ये u intersection W की dimension आर हो जाएगी, ये यू की dimension आपके पास हो जाएगी आर प्लस एस और इस W की dimension आपके पास आ जाएगी आर प्लस टी, क्योंकि इसके अंदर आपके पास ये वाले वेक्टर हैं तो ये आर प्लस टी आ जाएगा। जी, अब देखें ये हमने एक सेट फॉर्म किया जिसके अंदर हमारे पास ये तीनों के तीनों वेक्टर्स आ गए। एक आपके पास we one we to से we are तक, you one you to से यू एस तक और thirdly W one W two से डब्ल्यू टी तक। इसको मेंशन किया है मैंने स्टेरी के साथ।
अच्छा देखें जी, ये स्पैनिंग सेट है हमारे पास u plus W का। अगर हम u plus W की बात करें तो u आपके पास u के अंदर ये वाले एलिमेंट्स हैं और w में हमारे पास ये वाले एलिमेंट्स हैं। तो u plus W जो है उसके अंदर हमारे पास ये वाले एलिमेंट्स इसके अंदर आ जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ तो इसके अंदर ऑब्वियस है कि जो u plus W की जो dimension है वो आपके पास या तो इसके इक्वल आएगी r plus s plus t के इक्वल आएगी या फिर इससे लेस होगी। तो हमारा टारगेट ये है कि हमने प्रूव ये करना चाह रहे हैं कि इसकी dimension जो है इसके अंदर ये इक्वलिटी ही होल्ड करेगी, ये लेस नहीं होगी। अगर हम ये चीज़ प्रूव कर लेते हैं कि dimension of u plus w is equal to है r plus s plus t, तो हमारा जो फर्स्ट पार्ट है ये यहाँ पे प्रूव हो जाएगा। नहीं जी, इसके लिए हमने सबसे पहले हमें ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये जो हमने सेट था इसके अंदर इक्वालिटी हमारे पास होल्ड करती है। ये u plus W के लिए जो हमने सेट फॉर्म किया था, हम इसको प्रूव करेंगे कि ये हमारे पास ये वाला सेट जो है ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है। अगर हम इसको लीनियरली इंडिपेंडेंट अगर हम प्रूव कर लेते हैं तो it's mean के dimension of u plus W हमारे पास उसी के इक्वल आ जाएगी, क्योंकि जो linearly independent set of vectors होता है वो फिर हमारे पास ये प्रूव हो जाएगा कि ये u plus W की ये basis है। तो यहाँ से फिर हम कह देंगे जी ये हमारे पास इसकी dimension जो है वो r plus s plus W है। सो हम क्या करेंगे, अगर हम इस सेट को हम प्रूव करना चाहते हैं कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है तो हम इसका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे और उसको ज़ीरो के इक्वल रखेंगे और फिर प्रूव करेंगे कि उसके जो सारे के सारे स्केलर जो हैं वो ज़ीरो हैं। नहीं जी, ऐसा ही हमने यहाँ पे किया है। सबसे पहले हमने क्या किया है जी, जो फर्स्ट वाला सेट था वेक्टर का उसके स्केलर को a one a two a r से मल्टीप्लाई किया है। सेकंड जो u वाले वेक्टर हैं उनको b one b two b s यहाँ तक मल्टीप्लाई किया है और जो w वाले थे उनको हम मैंने मल्टीप्लाई किया है सी वन सी टू और सी टी। मीन कि जो यहाँ पे ये dimension ये मेंशन है ना, उसी टाइप का हमने स्केलर के साथ वेरिएबल रखा है। अच्छा, अब हमारा टारगेट ये है कि हमने प्रूव करना है कि ये a one a two b one b two c one c two ये सारे के सारे स्केलर जो हैं ये हमारे पास ज़ीरो हैं। अगर हम ये प्रूव कर लेते हैं तो it's mean के हमारे पास प्रूव हो जाएगा कि ये u plus W के लिए ये वाले जो वेक्टर हैं ये Basis हैं, तो u plus W की जो dimension हो जाएगी वो आ जाएगी r plus s plus W। तो वहाँ से फिर हमारे पास उसका फर्स्ट पार्ट प्रूव हो जाएगा। अच्छा जी, हमने किया क्या है कि सबसे पहले ये जो C वाला जो पार्ट है ना इसके अंदर, इसको हम दूसरी तरफ ले गए हैं। ये बा-, बाद में माइनस कॉमन लिया है तो ये आपके पास इस तरह बन गए। बाकी लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं कि सभी कुछ वैसे लिखा हुआ है। अब देखिए ये जो पार्ट है ये भी आपका U intersection W में कंटेन कर रहा है और ये वाला पार्ट भी उसी के अंदर कंटेन कर रहा है U intersection W में। सो ये वाला जो पार्ट है ना इसको ये इन, U intersection W में कंटेन कर रहा है, तो U intersection W के अंदर जो हमारे पास, अ, हमने उसकी Basis लेट की थी वो हमारी थी we one we to से we are तक थी। तो लेफ़्ट साइड पे हम U intersection W के हम वेक्टर्स को जस्ट लिखेंगे, उनको हमने नए स्केलर से मल्टीप्लाई करके उसका हमने लीनियर कॉम्बिनेशन ये वाला लिखा है D one V one plus D two V two plus D R V R. देखें जी, उस सेट के लिए हमने सबसे पहले काम ये किया है कि उसका हमने लीनियर कॉम्बिनेशन बना के U plus W के अंदर जो वेक्टर्स हैं उनको हमने ज़ीरो के इक्वल रखा है। फिर हम ये C one W one C two W two को हम दूसरी साइड पे ले गए। नेक्स्ट हमारा आर्गूमेंट ये है कि ये भी हमारा U intersection W में कंटेन कर रहा है, ये वाले वेक्टर्स भी U intersection W में आ रहे हैं। सो हम करेंगे ये कि हमारे पास जो U intersection W में जो वेक्टर है ना उनको हम न्यू स्केलर्स के साथ हमने मल्टीप्लाई किया है और ये उनका लीनियर कॉम्बिनेशन हमने लेफ्ट साइड पे वो लिख दिया है, और ये जो माइनस वाले हैं इनको हम अगेन दूसरी साइड पे लाके हमने इनको प्लस कर दिया है। लें जी, अब हमारे पास ये एक इक्वेशन बन गई है। अच्छा, हम देखें तो ये आपके पास V one V two W one W two W T तक ये आपके पास is a basis for W। ये हमने स्टार्ट में लेट किया था कि ये वाले जो है ना वेक्टर ये W के लिए Basis हैं। सो अगर ये Basis हैं तो it's mean कि ये आपके पास ये वाला सेट जो है ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है, तो it's mean कि इनके साथ जो स्केलर्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं वो भी आपके पास सारे के सारे ज़ीरो हैं। लें जी, यहाँ से आपके पास ये D one D two D R C one C two C T ये सारे के सारे स्केलर ज़ीरो आ गए। अब देखिए ये जो स्केलर हमारे पास ज़ीरो आए हैं इनको हमने करना ये है कि हमने इनको इक्वेशन नंबर वन में पुट करना है। जी C one C two C T जो है ये हमारे पास ज़ीरो आ गया, इसको हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन हमारे पास ये वाली। अच्छा जब ये ज़ीरो हो गए, यहाँ पे हम पुट करेंगे, ये इतना पोर्शन हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा। बाकी आपके पास ये वाला बच जाएगा A one V one plus A two V two plus A R V R plus B one U one plus B two U two plus B S U S ये आगे वाला पोर्शन ज़ीरो हो गया है और बाकी आपके पास यहाँ पे ये बच जाएगा। लें जी, जब हमने इसको वन में पुट किया, आपके पास ये बन गई इक्वेशन। अच्छा जी, अगेन अगर आप देखें तो ये आपके पास vectors V one V two V R U one U two U S ये आपके पास W की basis का जो सेट है ना, वो वाला बन रहा है। तो W की ये basis थी तो basis वो होती हैं जो लीनियरली जिसके अंदर वेक्टर जो हैं वो लीनियरली इंडिपेंडेंट हों। तो इस मीन कि इसके जो स्केलर मल्टीपल है, ये भी आपके सारे के सारे ज़ीरो हैं। लें जी A one A two B one B two B S ये सारे के सारे ज़ीरो हैं। तो अगेन हमने क्या किया है? जी, इसके अंदर जो हमारे पास वेक्टर्स थे V one V two U one U two U S ये हमारे पास basis हैं यू के लिए। तो इस मीन के हमारे पास A one A two A R ये सारे के सारे जो आपके पास इसके साथ जो स्केलर मल्टीप्लाई हो रहे थे वो ज़ीरो के इक्वल चले जाएंगे। लें जी, जब आपके पास A one A two B one B two B S C one C two C T ये सारे के सारे जब स्केलर आपके पास ज़ीरो हो जाएंगे तो इस मीन के जो आपने इक्वेशन बनाई थी वन, अगेन आप इक्वेशन नंबर वन की तरफ अगर देखें तो ये हमारे पास थी जी, ये इसके जितने भी स्केलर हैं A one A two B one B two B S C one C two और सी टी ये सारे के सारे ज़ीरो हो गए। तो इस मीन इसके अंदर जो वेक्टर्स हैं ये आपके पास लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं। तो ये आपके पास प्रूफ हो गया कि ये आपके पास basis हैं किसके लिए, you plus W के लिए। और इसकी dimension आपके पास बनेगी आर प्लस एस प्लस आपके पास आ जाएगा टी। लें जी, आपके पास u plus W जो सेट था उसकी dimension किसके इक्वल आ गई है, क्योंकि u plus W जो सेट है ना इसको हम प्रूव कर चुके हैं ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है, तो इसकी dimension आपके पास इक्वल आ जाएगी r plus S plus T आ जाएगी। बस इसको हमने थोड़ा सा रीअरेंज किया है, इसको हमने आर इसके अंदर हमने ऐड भी कर दिया और सब्ट्रैक्ट भी कर दिया है। तो फर्स्ट को हमने लिख दिया आर प्लस एस, सेकंड आपके पास आ जाएगा आर प्लस टी, और जो आर सब्ट्रैक्ट किया ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम अपने स्टार्ट पे देखें जाके तो आर प्लस डब्ल्यू हमारे पास dimension थी यू की, आर प्लस टी थी dimension डब्ल्यू की, और ये आपके पास आर dimension थी ये u intersection W की। जी, इसी तरह इसका जो सेकंड पार्ट है उसको भी प्रूव किया हुआ यहाँ पे। आप अगर इस इतने पोर्शन को इतना प्रूव करने के बाद इसका इंटरसेक्शन यहाँ पे अगर आप ज़ीरो पुट कर देते हैं तो इसका आपके पास सेकंड पार्ट जो है वो भी प्रूव हो जाएगा। इसको अल्टरनेटिव वे से भी प्रूव किया हुआ है, आप इसको भी देख सकते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।